नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में और आज का हमारा टाइटल है how to automatically post to Facebook from WordPress. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप WordPress और Facebook को एक दूसरे से कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे WordPress पे आप कोई नई पोस्ट क्रिएट करेंगे, कोई नया ब्लॉग क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वही सेम पोस्ट, वही सेम ब्लॉग आपके Facebook पे भी ऑटोमेटिकली जाके क्रिएट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और ये पूरी प्रोसेस हम automate करेंगे Pabbly Connect की मदद से WordPress और Facebook पेजेस के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। अब आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। WordPress पे जैसे आप कोई नई पोस्ट पब्लिश करेंगे, ऑटोमेटिकली यही सेम पोस्ट आपके Facebook के पेज पे भी जाके क्रिएट हो जाएगी। इससे क्या होगा, आपकी जो पोस्ट के व्यूज हैं वो बढ़ेंगे। अगर आप कोई marketing का यूज कर रहे हैं WordPress पे तो उस पे भी आपके व्यूज बढ़ेंगे और आपकी जो सर्विसेज हैं वो ज्यादा लोगों तक पहुंच सकती हैं सिर्फ एक automation की मदद से। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरा automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में और आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप WordPress और Facebook को एक दूसरे से कनेक्ट कर सकते हैं। कि जैसे WordPress के अकाउंट पे आप कोई नई पोस्ट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो सेम पोस्ट आपके Facebook के पेज पे भी जाके क्रिएट हो जाएगी। और ये प्रोसेस हम automate कर रहे हैं Pabbly Connect की मदद से Facebook और WordPress के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। तो चलते हैं हम न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग software है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे से कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए आप साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली आपको क्लिक करना है साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो आपको यहाँ पे सेटअप करना है। जैसे क्रिएट वर्कफ्लो के बटन पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैंने इसको नाम दिया है automatically post to Facebook from WordPress. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation, जो पूरा कनेक्शन हम बनाने वाले हैं WordPress और Facebook पे, वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो तो एक्शन कह देता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो।
ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझाने के लिए मैं सबसे पहले आपको बताता हूं कि मेरा आज का ऑब्जेक्टिव क्या है। देखिए, मेरा एक सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है। मैंने WordPress पे जैसे कोई नई पोस्ट क्रिएट करी तो मैं चाहता हूं ऑटोमेटिकली वो सेम पोस्ट मेरे Facebook के पेज पे भी जाके क्रिएट हो जाए, ताकि जो भी पोस्ट मैं क्रिएट कर रहा हूं उसके लाइक्स बढ़े, उस पर व्यूज बढ़े। अगर मैं marketing कर रहा हूं, जैसे marketing के लिए मैंने WordPress पे कोई नया ब्लॉग क्रिएट किया, कोई नई पोस्ट क्रिएट करी, तो ऑटोमेटिकली Facebook पे भी वो सेम पोस्ट जाके क्रिएट हो जाए, ताकि उसके व्यूज बढ़े, इंक्रीज हो और जो मेरी सर्विसेज है, जो मेरा प्रोडक्ट है वो और ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। इस टाइप का एक ऑब्जेक्टिव यहाँ पे मैं लेके चल रहा हूँ। अभी आपके ऊपर है कि आप किस टाइप की पोस्ट बनाना चाहते हैं WordPress पे। मैं क्या चाहता हूँ, यहाँ पे मैं एक ब्लॉग क्रिएट करूंगा, जैसे इस ब्लॉग को मैं पोस्ट करूंगा तो ऑटोमेटिकली Facebook पे भी वो सेम चीज जाके पोस्ट हो जाएगी। तो देखिए, जो मेरा ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी हमारी WordPress. यहाँ से मैं चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन WordPress, और ट्रिगर इवेंट हमारा क्या होगा, ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू पोस्ट क्रिएटेड। इसका मतलब WordPress पे जैसी कोई नई पोस्ट पब्लिश होगी, इंस्टेंटली जो वर्क फ्लो हम बना रहे हैं वो ट्रिगर हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं ट्रिगर एप्लीकेशन हमारी WordPress है। और WordPress पे व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जैसे कोई नई पोस्ट पब्लिश होगी, इंस्टेंटली जो automation हम बना रहे हैं वो ट्रिगर होगा। और फिर एक्शन एप्लीकेशन हमारी होगी Facebook पेजेस, जहाँ पे वो सेम पोस्ट क्रिएट होगी। तो एक्शन एप्लीकेशन मैंने चूज कर लिया Facebook पेजेस, और एक्शन इवेंट हमारा होगा क्रिएट पेज पोस्ट। अब देखिए, Facebook और WordPress दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले WordPress के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से, कि जैसे आप यहाँ पे कोई नई पोस्ट क्रिएट करेंगे तो उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ कैप्चर कर लेगा। और उसी के लिए हमको यहाँ पे दिया है वेबहुक यूआरएल। वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस को एक दूसरे से कनेक्ट करना, ये एज अ ब्रिज की तरह एक्ट करता है। तो जो भी WordPress के अकाउंट का डेटा है वो Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करेगा इस यूआरएल की मदद से। तो ये जो यूआरएल है आपको कॉपी करना है, इसके बाद आपको जाना है अपने WordPress के अकाउंट पे। WordPress के अकाउंट पे आने के बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड पे एक ऑप्शन दिखेगा प्लगइन्स का, क्लिक करना आपको प्लगइन्स पे, फिर आपको जाना है ऐड न्यू प्लगइन पे। ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करने के बाद एक नया प्लगइन आपको अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है डब्ल्यू पी वेबहुक। जैसे आप डब्ल्यू पी वेबहुक को सर्च करेंगे तो ये जो प्लगइन है ये आपको अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है, ये वाला W P webhooks automate repetitive task by creating powerful automation. अब देखिए, ये मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है और एक्टिव भी है। अगर आपके सिस्टम में नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल करें, तभी आपका WordPress का अकाउंट कनेक्ट होगा Pabbly Connect से। इंस्टॉल करने के बाद आपको अपना जो WordPress का अकाउंट है इसको रिफ्रेश करना है। फिर लेफ्ट हैंड साइड पे ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग्स का, क्लिक करना आपको सेटिंग्स पे। और देखिए, जैसे आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे तो डब्ल्यू पी वेबहुक्स आपको बॉटम पे कुछ इस तरीके से शो होने लग जाएगा। फिर आपको क्लिक करना है डब्ल्यू पी वेबहुक्स पे और इसके बाद कई सारे ऑप्शंस आपके सामने आएंगे, जैसे कि home, send data, receive data, flows, authentication, data mapping, logs या सेटिंग्स। अब हम क्या करना चाहते हैं, हम WordPress का डेटा को भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा सेंड डेटा पे और क्या भेजना चाहते हैं, जब कोई नई पोस्ट क्रिएट होती है उसकी डिटेल्स हम सेंड करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए, जो वेबहुक्स के ट्रिगर हैं वो आपको दिख रहे होंगे। अब मैं क्या चाहता हूँ, WordPress के अकाउंट पे जैसे ही कोई नई पोस्ट मैं क्रिएट करूं तो ऑटोमेटिकली मेरा वर्क फ्लो ट्रिगर हो जाए। आप देख सकते हैं और भी ट्रिगर्स हमारे पास है, जैसे कोई नया कमेंट आता है, कमेंट डिलीट होता है, पोस्ट अगर डिलीट होता है उसकी डिटेल्स आप सेंड करना चाहते हैं तो ये वाला ट्रिगर चूज कर सकते हैं। पर जो मेरा ऑब्जेक्टिव है वो है पोस्ट क्रिएटेड का, मतलब जैसे कोई नई पोस्ट क्रिएट होती है तो उसकी डिटेल्स मैं भेजना चाहता हूं। तो मैं क्लिक करूंगा ऐड वेबहुक यूआरएल पे और इस यूआरएल को यहाँ पे मैं एक नेम दूंगा। तो मान लीजिए मैं इसको नेम देता हूं Facebook टेस्ट, इसको मैंने नेम दे दिया है और जो यूआरएल हमको मिला है Pabbly Connect पे इसको कॉपी करके सिंपली हमें यहाँ पे पेस्ट करना है और क्लिक करना आपको ऐड फॉर पोस्ट क्रिएट पे। तो देखिए जो यूआरएल है वो यहाँ पे सेटअप हो जाएगा। इसके बाद हमको एक स्टेप और करनी है, आपको स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और देखिए जो हमारा वेबहुक है वो क्रिएट हो चुका है। अब आपको इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है एक्शंस वाले और फिर आपको जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद जो ट्रिगर है वो आपको चूज करना है पोस्ट पब्लिश्ड। इसका मतलब जैसे ये पोस्ट पब्लिश होगी तो ऑटोमेटिकली जो वर्कफ्लो हमने बनाया है वो ट्रिगर हो जाएगा और डिटेल्स Pabbly Connect कैप्चर कर लेगा। अब देखिए मैं क्लिक करता हूँ सेव सेटिंग्स पे और जो यूआरएल है ये हमारा सक्सेसफुली अब सेटअप हो चुका है। अब चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए ये वेबहुक रिस्पॉन्स का यहाँ पे वेट कर रहा है और नोट में बोला है कि जैसे ही आप वेबहुक को सेटअप कर देंगे इसके बाद आपको एक टेस्ट सबमिशन करना है, मतलब WordPress के अकाउंट पे एक नई पोस्ट आपको क्रिएट करके देखनी है। फिर हम चेक करेंगे कि क्या उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर पा रहा है या नहीं। तो चलते हैं हम WordPress के अकाउंट पे और यहाँ पे एक नई पोस्ट हम करते हैं क्रिएट। तो क्लिक करना आपको न्यू पे, फिर आपको जाना है पोस्ट पे। अब देखिए जैसे मैं यहाँ पे नई पोस्ट पब्लिश करूंगा तो डिटेल्स Pabbly Connect ऑटोमेटिकली अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो देखिए सबसे पहले इस पोस्ट को मैं एक टाइटल देता हूं और उसका कॉन्टेंट यहाँ पे ऐड कर देता हूं। और देखिए सारे डिटेल्स मैंने यहाँ पे ऐड कर दिए। ये है हमारी पोस्ट का title mystical marvels a journey through India's hidden treasures और देखिए ये है हमारी पोस्ट का पूरा कंटेंट। अब एक फीचर्ड इमेज भी हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो स्क्रॉल डाउन करना आपको नीचे, क्लिक करना आपको सेट फीचर्ड इमेज में और कोई भी इमेज आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। देखिए ये वाली इमेज मेरे को यहाँ पे ऐड करनी है तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया सेट फीचर्ड इमेज पे और इस इमेज को मैंने ऐड कर दिया अपनी पोस्ट पे। यह है मेरी पोस्ट का टाइटल और यह है मेरी पोस्ट का पूरा कंटेंट। अब देखिए जैसे मैं पब्लिश पे क्लिक करूंगा और ये पोस्ट यहाँ पे पब्लिश होगी मेरे WordPress के अकाउंट पे तो इसकी पूरी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करेगा क्योंकि हमने वेबहुक यूआरएल सेटअप करके रखा है हमारे WordPress के अकाउंट पे। और देखिए पोस्ट यहाँ पे पब्लिश हो चुकी है। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे, वेट करते हैं हम वेबहुक रिस्पॉन्स का और देखिए आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। स्क्रॉल डाउन करते हैं हम नीचे, देखिए ये हमारी पोस्ट का थंबनेल, मतलब जो इमेज हमने ऐड करी है उसका यूआरएल, ये हमारी पोस्ट का परमालिंक। और स्क्रॉल डाउन करते हैं हम नीचे और देखिए ये हमारी पोस्ट का टाइटल, ये हमारी पोस्ट का नेम और ये हमारी पोस्ट का पूरा कंटेंट। आप देख सकते हैं पूरी डिटेल्स यहाँ पे कैप्चर हो चुकी हैं Pabbly Connect के पास। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो सही से काम कर रहा है। हमने WordPress के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब यही सेम पोस्ट मैं अपने Facebook के पेज पर भी क्रिएट करना चाहता हूं, तो जो मेरा Facebook का अकाउंट है उसको अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। अब देखिए मेरा Facebook का अकाउंट मैंने ऑलरेडी लॉगिन करके रखा है न्यू टैब पे, तो मैं क्लिक करूंगा कनेक्ट विद Facebook पेजेस पे। एक नया कनेक्शन यहाँ पे मैं स्टैब्लिश करूंगा, क्योंकि मेरा Facebook का अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है तो यहाँ पे सिर्फ मुझे एक्सेस प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को Facebook से कनेक्ट करने के लिए। और देखिए जैसे मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया है, हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा Facebook का अकाउंट है वो भी कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद वो पेज आपको सेलेक्ट करना है जिस पर आप नई पोस्ट क्रिएट करना चाहते हैं। तो देखिए कई सारे पेजेस मैंने क्रिएट करे अपने Facebook के अकाउंट पे। अब मैं चाहता हूँ ये वाला जो मेरा पेज है Pabbly Connect, इस पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाए। आप चाहें तो कोई भी पेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जितने भी पेजेस आपने क्रिएट करे उनमें से कोई एक पेज आपको चूज करना है। तो देखिए यहाँ पे मैं चूज कर लेता हूँ अपना पेज जिसका नाम है Pabbly Connect। ये पेज मैंने यहाँ पे चूज कर लिया। अब आता है मैसेज, मतलब जो आपकी पोस्ट का कंटेंट है वो आपको यहाँ पे पूरा फिल करना है, और फिर जो इमेज आपने ऐड करी थी उसका यूआरएल आपको यहाँ पे ऐड करना है। कैसे करूंगा अब मैं इसको फिल? यहाँ पे मैं यूज करूंगा मैपिंग का। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब WordPress से, उसी रिस्पॉन्स का पूरा यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। मैं क्या चाहता हूँ, मेरा आज का ऑब्जेक्टिव ये था कि WordPress पे जैसे कोई नई पोस्ट क्रिएट हो तो उसी पोस्ट को मैं क्रिएट करना चाहता था अपने Facebook के अकाउंट पे। अब देखिए जो मेरे WordPress का पूरा डेटा था, रिस्पॉन्स था, वो कैप्चर हो चुका हमारे प्रीवियस स्टेप में, तो उसी डेटा का यूज मैं यहाँ पे करूंगा। तो क्लिक करूंगा मैं इस ब्लैंक फील्ड पे। अब मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। देखिए जैसे मैंने इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया है तो WordPress जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। अब देखिए जो मेरी पोस्ट का टाइटल था वो टाइटल सबसे पहले यहाँ पे मैं मैप करूंगा, इसके बाद एक यहाँ पे कोलन लगाऊंगा और जो पोस्ट का मेरा पूरा कंटेंट था अब वो कंटेंट यहाँ पे मैं मैप कर दूंगा। देखिए ये था मेरी पोस्ट का पूरा कंटेंट और ये था हमारा टाइटल। इसके बाद आता है लिंक यूआरएल। अब जो पोस्ट आपने क्रिएट करी है उसका जो यूआरएल है, जो आपने इमेज ऐड करी थी, वो यूआरएल आपको यहाँ पे ऐड करना है। वापस क्लिक करूंगा इस ब्लैंक फील्ड पे और जो मेरी पोस्ट का यूआरएल था, जो मैंने इमेज ऐड करी थी, जो इमेज का यूआरएल था, उस यूआरएल को अब मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पे हम सर्च करते हैं पोस्ट का थंबनेल और वही सेम थंबनेल यहाँ पे मैं ऐड कर दूंगा। तो देखिए ये था हमारे पोस्ट का थंबनेल, इसको भी मैंने यहाँ पे मैप कर दिया कुछ किस तरीके से। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है, इसका यूज यहाँ पे मैं क्यों कर रहा हूँ। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होती है क्योंकि जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है, ये डेटा ऑटोमेटिकली नए डेटा से चेंज हो जाएगा जब भी हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो जब भी आप WordPress पे कोई नई पोस्ट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो जो नई पोस्ट का थंबनेल है, जो उसका टाइटल है, जो उसका कंटेंट है, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगा। अपने आप आपका वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और Facebook पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया मैपिंग का, क्योंकि जो भी डेटा मैप करते हैं वो डेटा अपने आप चेंज होता है। अगर हम इस डेटा को मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर आपके Facebook के अकाउंट पे नई पोस्ट क्रिएट नहीं होती। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली Facebook के अकाउंट पे यही सेम पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। और देखिए हमको यहाँ पे एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, इसका मतलब Facebook के अकाउंट पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो चुकी है।
चलते हैं हमारे Facebook के अकाउंट पे, रिफ्रेश करते हैं हमारा Facebook का पेज और चेक करते हैं क्या यहाँ पे कोई नई पोस्ट क्रिएट हुई है या नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे नई पोस्ट क्रिएट हो चुकी है, वो भी हमारी सेम इमेज के साथ। ये था हमारी पोस्ट का टाइटल और ये था हमारी पोस्ट का पूरा का पूरा कंटेंट। आप देख सकते हैं यही सेम पोस्ट मैंने क्रिएट करी थी अपने WordPress के अकाउंट पे, वही सेम पोस्ट का टाइटल के साथ, इमेज के साथ मेरे Facebook के अकाउंट पे ऑटोमेटिकली जाके क्रिएट हो चुकी है। इसका मतलब जो automation हमने सेटअप किया था Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में, वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब जैसे ही आप अपने WordPress के अकाउंट पे नई पोस्ट पब्लिश करेंगे तो वही सेम पोस्ट आपके Facebook के पेज पे भी ऑटोमेटिकली जाके शेयर हो जाएगी। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को, Pabbly Hindi को। So thank you for watching this video.
सिर्फ यही नहीं दोस्तों, आप और भी एप्लीकेशंस को कनेक्ट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और अपना मनपसंद इंटीग्रेशन बना सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot pabbly dot com पर, आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for watching this video.